हेलो एवरीवन, सभी प्यारे बच्चों का वार्म वेलकम करता हूँ। Y E T your English tutor पे संडे की स्पेशल क्लास है। मैं हूँ आपका होस्ट, आपका ट्यूटर अमन बहल। और आज की क्लास स्पेशल है क्योंकि अपनी Writing skills पे काम करेंगे इस आर्टिकल के साथ। आज के जनसत्ता न्यूज़पेपर में आर्टिकल पब्लिश हुआ था, लाल रंग की चमक से रोशन हुआ लद्दाख का आसमान। अगर किसी ऐसे एग्ज़ाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें आपको इंग्लिश में लिखना होता है या फिर इंग्लिश का ऑब्जेक्टिव सेक्शन आपको प्रिपेयर करना है, सेंटेंस बनाने आपको सीखने हैं, पढ़ना सीखना है, तो इस आर्ट को, राइटिंग के आर्ट को मैं साइंस के स्टेप्स की तरह आपको सिखाऊंगा। ठीक है, आपको कहाँ से सेंटेंस शुरू करना है, कैसे उसको आगे बढ़ाना है, लंबा सेंटेंस कैसे बनाना है, इस क्लास में आप देखेंगे। चलिए, इस आर्टिकल को हमने ले लिया है अलग से। ऊपर आपको मिलेगा हर सेंटेंस हिंदी में, नीचे मिलेगा एसएमएस वाली रोमन हिंदी में, ताकि आप दोनों तरह के वर्जन्स को पढ़ सकें, है ना। जो लोग हिंदी नहीं पढ़ सकते वो भी आर्टिकल को समझ सकें। राइट साइड में इसको अपने ट्रांसलेट करेंगे इन इंग्लिश। सेंटेंस को पढ़ो पहले। सूर्य से पृथ्वी की ओर बढ़े सोलर चुंबकीय तूफानों के कारण लद्दाख के हेनले डार्क स्काई रिजर्व में आसमान गहरे लाल रंग की चमक से रोशन हो गया। कैसे बनाएं इस सेंटेंस को? देखो, पहले एकदम अपना छोटे बच्चे वाला दिमाग लगाओ और मुझे बताओ सेंटेंस में क्या काम हुआ है। काम पकड़ लोगे सेंटेंस रेडी हो जाएगा आपका। काम ये हुआ है कि आसमान रोशन हो गया है गहरे लाल रंग की चमक से। बस इतना ही आपको पकड़ना था। इतना पकड़ते ही सेंटेंस की स्ट्रक्चर आप बना लोगे और बाकी वर्ड्स को आपको ऐड करते जाना है, है ना। ये सूर्य की, पृथ्वी की, जो सब चीज़ें आप डाल दोगे। तो आसमान को बोलते हैं स्काई, ठीक है। अब स्काई क्या हुआ? जगमग रोशन हो गया। रोशन होने के लिए एक वर्ड अपने पास इंग्लिश में इल्यूमिनेट, इल्यूमिनेट, ठीक है, रोशन करना यानी इल्यूमिनेट करना। लेकिन ये वर्ड कहता है रोशन करने को, रोशन होने को नहीं। समझ पा रहे हो मेरी बात को? जैसे दो वर्ड्स हैं, मैंने नीचे डाल भी दिया है। मार देने को बोलते हैं किल करना और मर जाने को बोलते हैं डाई करना। समझ पा रहे हो? आसमान रोशन हुआ है, उसके लिए वर्ड होगा अपने पास डैजल, और रोशन करना, जगमग करना, इसके लिए वर्ड है इल्यूमिनेट। जब आप लाइट जलाते हो, कमरे में रोशनी करते हो, तो आप कमरे को इल्यूमिनेट करते हो, और जब कमरा इल्यूमिनेट होता है तो कमरा डैजल हो जाता है। तो ऐसे आपको इन दोनों वर्ड्स के बीच का डिफरेंस पता होना चाहिए। आप ऐसा नहीं लिख सकते हो आई डाइड दैट पर्सन, मैंने उस आदमी को मार दिया, तो डाइड नहीं लिखोगे, आई किल्ड दैट पर्सन. मारने के लिए किल, मरने के लिए डाई। वैसे जलाने के लिए, चमकाने के लिए इल्यूमिनेट, खुद चमकने के लिए डैजल। तो यहाँ पे इल्यूमिनेट वर्ड अगर यूज़ होगा तो पैसिव में यूज़ होगा, स्काई वॉज इल्यूमिनेटेड। और अगर आप एक्टिव में यूज़ करना चाहें तो आप लिखेंगे डेजल्ट, स्काई डेजल्ट।
समझ पा रहे हो? तो मैं अभी इल्यूमिनेट वर्ड को यूज़ करता हूँ, आगे जब फिर से जगमग की बात आएगी तो मैं डेजल वर्ड यूज़ कर लूँगा। तो स्काई वॉज इल्यूमिनेटेड। अब ये इल्यूमिनेट किससे हुआ? ये हुआ गहरे लाल रंग की चमक से। तो इल्यूमिनेटेड विद, जिस भी चमक से, जिस भी रोशनी से किसी चीज़ को आप चमकाते हैं, आप विद का इस्तेमाल करते हैं। Illuminated with light, with black light, with white light, with blue light, जो भी आप लाइट लगाना चाहें। तो स्काई वॉज इल्यूमिनेटेड विद गहरे लाल रंग की चमक। ऐसे ही बनेगा ना, ऐसे ही बनाना है सेंटेंस। गहरे लाल को क्या बोलते हैं? डीप रेड। आप इसको डार्क रेड भी बोल सकते हैं, कोई बात नहीं, एक ही बात है, डार्क रेड लिख दो, गहरा लाल, डीप रेड। और डीप रेड रंग की चमक, इसको क्या बोले? देखिए चमक को बोलते हैं ग्लो, समझ गए? तो sky was illuminated, sky was illuminated with deep red glow या डीप रेड कलर्ड ग्लो, समझ पा रहे हो? डीप रेड ग्लो भी ठीक है, गहरे लाल चमक, और गहरे लाल रंग की चमक, तो कलर्ड नाम का एडजेक्टिव आपको लगाना पड़ेगा। रंग वो है जो कलर्ड है ग्लो में, है ना, ग्लो वो है जो कलर्ड है गहरे लाल रंग में। तो ऐसे आपका सेंटेंस आपको बनाना है। अब ये स्काई कहाँ का था? ये स्काई था हेनले डार्क रिजर्व का। The sky of Hanle, Hanle dark, Hanle की स्पेलिंग देख लेना, डार्क स्काई रिजर्व, ठीक है। ये रिजर्व्स वगैरह जितने भी हैं इनके आगे हमेशा द लगाया जाता है। आप कोई भी बर्ड सेंचुरी हो, कोई भी रिजर्व हो, उसके आगे आप द लगाते हैं, क्योंकि ये वो प्रॉपर नाउन्स हैं जो अपने आप में यूनिक हैं। ताजमहल है the Taj Mahal, Qutub Minar the Qutub Minar, है ना, रिजर्व द रिजर्व. तो sky of the Hanle dark sky reserve. अब ये रिजर्व था कहाँ? ये था लद्दाख में, लद्दाख का था। तो आप यहाँ लिख सकते हैं इन लद्दाख, ठीक है। आप इसको ऑफ लद्दाख भी लिख सकते हैं, sky of this, sky of this reserve of Ladakh. वैसे इन लगाएंगे तो और अच्छा है, क्योंकि ये रिजर्व लद्दाख में बना हुआ है। इन से आप जो है किसी बड़े प्लेस को बताते हैं, है ना। India is in Asia, Rajasthan is in India, this reserve is in Ladakh, ठीक है। अब ये स्काई के बाद में जो आपने ऑफ लिखा है, इसकी जगह आप एट भी लगा सकते हैं। कहीं भी किसी एरिया का कोई ज्योग्राफिकल फीचर होता है तो आप एट लगा के बताएं। जैसे अभी मैं क्लास ले रहा था रिपोर्ट राइटिंग पे, तो उसमें ग्रीनलैंड की आइस शीट्स की बात हो रही थी। ग्रीनलैंड में क्या आइस की यानी बर्फ़ की बड़ी बड़ी चादरें हैं, ज़मीन पे बर्फ़ जमी रहती है हमेशा, उनको बोलते हैं ग्रीनलैंड आइस शीट्स। तो अपने ऐसा लिखते हैं the ice sheets at Greenland.
ज्योग्राफिकल फीचर है, ग्रीनलैंड का है। ऑफ लगा दोगे तो भी ठीक है, लेकिन एट जो है ज़्यादा सूटेबल प्रिपरेशन होता है इस केस में, आप यूज़ करें ज़्यादा सूटेबल वाली को। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपको मैं माइंड करने के लिए कहता हूँ। तो ये आपका सेंटेंस बना, sky at Hanle dark sky reserve in Ladakh was illuminated with dark या डीप रेड कलर्ड ग्लो। अब देखो ये सारा काम हुआ क्यों? ये हुआ इसलिए चुंबकीय तूफानों के कारण, सौर चुंबकीय तूफानों के कारण। तो ये हुआ सारा काम ड्यू टू सौर चुंबकीय तूफान। और ये तूफान कई सारे हैं तो तूफान लिख देता हूँ। देखिए सौर को बोलते हैं सोलर, सोलर एनर्जी, सौर ऊर्जा पता होगा ना आपको। चुंबकीय को बोलते हैं मैग्नेटिक, मैग्नेट नहीं मैग्नेटिक, जो मैग्नेट से निकलता हो। और तूफान को बोलते हैं मैग्नेटिक, की स्पेलिंग सही कर देता हूँ, मैग्नेटिक, ठीक है। तूफान को बोलते हैं स्टॉर्म। ऐसे सेंटेंस बनता है, sky was illuminated due to solar magnetic storms. अब ये स्टॉर्म्स कौन से हैं? सूर्य से पृथ्वी की ओर बढ़े, सूर्य से पृथ्वी की ओर बढ़े। इन स्टॉर्म्स के लिए एक एडिशनल इंफॉर्मेशन अपने को डालनी है। तो स्टॉर्म्स हैं, देखो सूरज से पृथ्वी की तरफ आ रहे हैं तो सूरज पे पैदा हुए। सिंपल तरीका तो लिखने का ये है, कमिंग टू पृथ्वी फ्रॉम सूरज, है ना। सूरज को बोलते हैं द सन, एस छोटा, और पृथ्वी को बोलते हैं द अर्थ, ई छोटा। अगर ई को बड़ा कर दोगे तो आगे का द निकल जाएगा, सन का एस बड़ा कर दोगे तो आगे का द निकल जाएगा। तो coming to the earth from the sun, एक तरीका तो ये है लिखने का, सिंपल सा और बिल्कुल ठीक भी है ये। लेकिन एक और तरीका भी है, आप इसको ऐसा क्यों नहीं लिखते, ये वो सोलर चुंबकीय तूफान है जो सूरज में पैदा हुए और पृथ्वी की तरफ बढ़े। Solar magnetic storms, solar magnetic storms that originated, originated, uh, from the sun and बढ़ने को बोलते हैं एडवांस करना, प्रोग्रेस करना, and advanced towards the earth. आगे इसको अपने जोड़ देंगे। भाषा को कैसे रिफाइन किया जाए, अपनी राइटिंग को कैसे और ज़्यादा निखार लाया जाए, तो ये चीज़ें आपको, है ना, ये चीज़ें हेल्प करती हैं। इस तरीके से आप लिख सकते हैं। एक बार सेंटेंस को पूरा पढ़ेंगे, कुछ गलती होगी तो दूर करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। स्काई, अब देखो स्काई से पहले द लगेगा, क्यों लगेगा? क्योंकि ऑफ प्रेपोजिशन जब भी आती है, और उसके बाद में भी कोई नाउन होता है और पहले भी कोई नाउन होता है, तो पहले वाले नाउन के आगे द लगाते हैं। जैसे आपने लिखा अ बैग ऑफ राम, राम का बस्ता, तो आप बैग ऑफ राम नहीं, आप लिखेंगे द बैग ऑफ राम, क्योंकि बैग भी एक नाउन है, ऑफ प्रेपोजिशन आ गई और बाद में राम आ गया। तो ऑफ प्रेपोजिशन का एक गुण है ये, अगर ऑफ लगा रहे हो तो the sky of the Hanle dark sky reserve in Ladakh was illuminated with deep dark red coloured glow due to, due to लिख देना यहाँ पे, है ना, इस वजह से हुआ, तो due to solar magnetic storms that originated from the sun and advance towards the earth. आप सोचते होंगे ना एडिटोरियल्स कैसे लिखे जाते हैं, बस यही तरीका है। ये प्रोसेस जब आप सेकंड नेचर आपका बन जाती है, सेकंड नेचर समझते हो, गाड़ी चलाना, साइकिल चलाना, आप सोचते नहीं हो गाड़ी चलाते हुए, साइकिल चलाते हुए कहाँ ब्रेक लगानी है, तो आपको इन चीज़ों को सेकंड नेचर बनाना है अपना प्रैक्टिस के साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। अगर आप एक एस्पायरेंट हैं, किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और चाहते हैं अपनी इंग्लिश को एक स्टेप आगे ले जाएं, स्ट्रक्चर्ड वे में तैयारी करने के लिए आप ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें। Y T your English tutor app आपकी अपनी ऐप है, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक रखा गया है। एप्लीकेशन पे आपको मिलेंगे प्रीमियम कोर्सेज, नाम के प्रीमियम कोर्सेज हैं, फीस बहुत कम होती है, अफोर्डेबल होती है। राइटिंग के कोर्स में आप लिखना सीख सकते हैं किसी भी एग्जाम के लिए, ऐसे हो, प्रेसी हो, आंसर राइटिंग हो। इस कोर्स का फ़ायदा लेने के लिए इस कूपन को लगाएं ताकि फोर डबल नाइन में अफोर्डेबल कोर्स आपको मिल सके। पचास से साठ घंटे में आप इंग्लिश राइटिंग इस कोर्स के बदौलत सीख पाएंगे। इसी तरीके से आपको यूपीएससी का कोर्स मिलेगा, पूरा माइग्रेशन करवाया जाता है आपको हिंदी मीडियम से इंग्लिश मीडियम में, सारे एस्पेक्ट्स यूपीएससी के कवर्ड हैं। तेरह सौ पचास का एक कोर्स है कूपन के साथ। इसमें C side, answer writing, descriptive, vocab, grammar, हर पोर्शन कवर्ड है इन द कोर्स. इसी तरीके से ऐप पे आपको बैंकिंग और एसएससी के भी कोर्स मिलेंगे, जिसमें बैंकिंग एसएससी के सभी वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस को सॉल्व करना, हैंडल करना आपको सिखाया जाता है। ऐप का लिंक कमेंट सेक्शन में है, कोई भी क्वेरी हो ये नंबर पे आप व्हाट्सएप से टीम से जुड़ सकते हैं और अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस है अपना, इसी फॉर्मूला को यूज़ करके इसे भी लिखना है। अगर इस क्लास में कुछ यूनिक आपको लग रहा है, आपको लग रहा है यार राइटिंग तो बहुत जगह सीखी लेकिन ऐसे नहीं सीखी, तो क्लास को लाइक ज़रूर देना ताकि इन क्लासेस को मैं लाता रह सकूँ। आपका फीडबैक मुझे लाइक बटन के प्रेस करने से ही मिलता है, ठीक है। चलो, centre of excellence in space sciences in India, जिसको C S I C C C A S I है ना, छोटा फॉर्म है इसका भी बोलते हैं, कोलकाता में है। इसके वैज्ञानिकों के अनुसार सौर तूफान सूर्य के इस क्षेत्र से निकलते हैं जहां से पूर्व में कई उच्च ऊर्जा और ज्वालाएं उत्पन्न हुई हैं। पूर्व में मतलब पास्ट में, पास्ट में जहां पे कई ज्वालाएं उत्पन्न हुई हैं। काम क्या हुआ यहाँ पे भाई, देखो काम सिंपल सा ये हुआ, ये इस क्षेत्र से सौर तूफान निकलते हैं और दूसरा काम क्या हुआ, इसी एरिया में सौर ज्वालाएं उत्पन्न हुई हैं। दो काम आपको करने हैं इस सेंटेंस को बनाने के लिए, ठीक है। तो कैसे बनाऊं सेंटेंस को, यहीं से शुरू कर लो। इसका नाम है the centre of excellence.
in space sciences in India, ठीक है ना, ऐसे ही बनेगा ना, सेंटर का नाम है ये। आ, हाँ, और ये कहाँ पे है, इस पूरे को अपने कोट एंड कोट यानी ऐसे डाल देते हैं क्योंकि सेंटर का नाम है, इसके आगे द जरूर लगाना। नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है विदाउट प्रॉफिट, ठीक है, सेंटर है, यहाँ पे रिसर्च होती है। ये है इन कोलकाता, ठीक है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ इसके वैज्ञानिकों के अनुसार, तो सेंटेंस ऐसा बनेगा, according to the scientist at the centre of excellence in space in Kolkata. इसकी फुल फॉर्म को आप छोटा करके भी लिखें, सी ई एस एस आई। तो कह रहा है अकॉर्डिंग टू यानी अनुसार इनके, कॉमा लगा दो, अब अपना काम बता दो। काम ये हुआ, सौर्य तूफान सूर्य के इस क्षेत्र से निकलते हैं। सौर्य तूफान को हमने बोला है सोलर स्टॉर्म, तो सोलर स्टॉर्म्स निकलते हैं from A R one three six six four, ठीक है। सोलर स्टॉर्म्स निकलते हैं, निकलते हैं, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इमर्ज फ्रॉम, फ्रॉम तो लगा ही हुआ है, या एमिनेट फ्रॉम। अगर आपको नहीं समझ आ रहे वर्ड्स तो कम फ्रॉम भी लिख सकते हो, भाई निकलते हैं तो कम फ्रॉम होते हैं, बाकी इमर्ज और एमिनेट जो है अच्छे वर्ड्स हैं कहीं से किसी चीज़ के निकलने के लिए। तो सोलर स्टॉर्म्स इमर्ज और emanate from A R one double one three double six four region, इसको क्षेत्र है तो रीजन, कोमा लगा दो। कह रहे हैं जहां से पूर्व में कई उच्च सौर ऊर्जा ज्वालाएं उत्पन्न हुई हैं, तो जहां से के लिए फ्रेज है इंग्लिश में फ्रॉम विच, ठीक है, फ्रॉम विच जहां से, और पूर्व में यानी इन द पास्ट, वो लास्ट में लिखेंगे अपने एडवर्ब है। हुआ क्या, कई उच्च ऊर्जा की सौर ज्वालाएं उत्पन्न हुई हैं, तो कई के लिए वर्ड है वेरियस, मैनी या न्यूमरस, जो भी वर्ड तीनों में से आप यूज करें। उच्च सौर ऊर्जा यानी हाई सोलर एनर्जी, और ज्वालाओं को बोलते हैं फ्लेम्स, ठीक है। तो फ्रॉम विच वेरियस, मैनी या न्यूमरस, मैं एक ही वर्ड यूज करता हूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो, न्यूमरस ही यूज करता हूं। From which numerous high solar energy flames उत्पन्न हुई हैं। उत्पन्न होना, पैदा होना, इमर्ज होना, एमिनेट होना, ओरिजिनेट होना, ये एक ही बात है। तो have emerged in the past, पूर्व में हुई है यानी इन द पास्ट। बना के नहीं बना सेंटेंस आपका? According to the scientist at this centre in Kolkata, solar storms emerge और emanate from this region. This region of the sun भी लिख सकते हैं, ठीक है, this region of the sun. और ये रीजन कौन सा है? From which numerous high solar energy flames have emerge in the past. अब इसी सेंटेंस को लिखने का एक और तरीका भी था, वो भी आपको यहीं बता देता हूं। अगर ये फ्रॉम विच वाला आप ना लिखना चाहो आप इस पूरे रीजन को नाउन मान लें और इसके लिए एक रिलेटिव प्रोनाउन यूज़ कर लें। रिलेटिव प्रोनाउन यहाँ यूज़ होगा दैट, सॉरी विच, क्योंकि ये प्रॉपर नाउन है, एक रीजन का आपको नाम दिया गया है, ज्योग्राफिकल लोकेशन है। मैं ये भी लिख सकता हूँ this is the region which, which, uh, देखो यहाँ से उत्पन्न हुई है तो इसने पैदा किया है ना इन सारी रेज को, इन सारी जो है सोलर फ्लेम्स को, तो विच हैज़ गिवन बर्थ, उत्पन्न हुई है यहाँ पैदा किया है इसने, ये वही रीजन है which has given birth to numerous high energy solar flames. यहाँ भी हाई एनर्जी करना था तो हाई एनर्जी सोलर फ्लेम्स, ठीक है। तो आप दोनों तरीके से लिख सकते थे बाद वाले को, चाहे तो विच हैज़ लगा करके या चाहे फ्रॉम विच लगा करके। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ बढ़ते हैं। अब ये तो खुद से कर लोगे। वैज्ञानिकों के अनुसार इनमें से कुछ आकाश में एक लाल रोशनी की पट्टी के रूप में 800 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार के साथ पृथ्वी की ओर बढ़ी। ये जो सोलर फ्लेम्स निकली ना, जो कि एक दुर्लभ घटना है, जो कि अपने आप में एक यूनिक इवेंट है। चलो बना के दिखाओ इसको, खुद से कोशिश करनी है, दिमाग में बना लो। अगर बहुत आलसी हो, पेन पेपर यूज़ नहीं कर सकते, कोई बात नहीं, दिमाग में बनाओ। वैज्ञानिकों के अनुसार, according to, according to the scientist, ऐसा लिखूँगा ना। अब द लगाने का मतलब हो गया कोई खास वैज्ञानिक है, खास के तो कोई बात हुई नहीं है, तो साइंटिस्ट लिखना होगा, द का यहाँ पे इस्तेमाल आप नहीं कर सकते। तो अकॉर्डिंग टू साइंटिस्ट, इनमें से, है ना, इनमें से यानी सम ऑफ विच या सम ऑफ दीज, जो भी है ये फ्लेम्स वगैरह, सम ऑफ दीज, इनमें से कुछ एक जो है आकाश में एक लाल रोशनी की, रोशनी की पट्टी के रूप में 800 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पृथ्वी की ओर बढ़ी। तो पृथ्वी की ओर बढ़ने का काम हुआ है। तो some of these moved, moved towards the earth, ऐसे तो लिखना पड़ेगा, है ना। और कैसे बढ़ी है? 800 किलोमीटर की जो प्रति घंटे की रफ्तार से, at a speed of 800 kilometres, kilometres per hour, ठीक है। और कैसे निकली? ये निकली, आ, एक लाल रोशनी की पट्टी के रूप में। तो इन द फॉर्म ऑफ के रूप में के लिए यूज़ करते हैं अपने फ्रेज को, इन द फॉर्म ऑफ, है ना, के रूप में। तो किस रूप में? In the form of आ, आ पट्टी ऑफ लाइट या रेड लाइट, ठीक है, लाल रोशनी की पट्टी के रूप में। पट्टी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं नहीं पता आपको, कोई बात नहीं, आज नोट कर लो। स्ट्रिप बोलते हैं या स्ट्रीक बोलते हैं। जो आकाश में बिजली की पट्टी होती है, कुछ ऐसी चीज़ होती है ना, स्ट्रिक, ये स्ट्रीक या स्ट्रिप। तो some of these moved towards the earth at a speed of 800 kilometres per hour in the form of a strip और स्ट्रीक ऑफ रेड लाइट, लाल रोशनी की पट्टी के रूप में, और जो कि अपने आप में एक यूनिक इवेंट है, दुर्लभ घटना है, which is a unique event, दुर्लभ घटना, यूनिक इवेंट। वैसे दुर्लभ के लिए सही वर्ड होता है रेयर, और रेयर के साथ में इवेंट की जगह आप यूज़ करें फिनोमिनॉन को। ये पता होगा आपको ये वर्ड फिनोमिनॉन, ठीक है ना। दोनों में से जो वर्ड आप यूज़ करना चाहें आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपल सा सेंटेंस है, ऐसे बन सकता है। मेरे ख्याल से आप में से ज़्यादातर लोगों ने बना भी लिया होगा। अब जो आपने नहीं बनाया <laughs> वो मैं आपको बताता हूँ नया तरीका इस सेंटेंस को बनाने का। ये तो वो है जो सब बना लेते हैं। नया तरीका ये है, ये एक दुर्लभ घटना है ना, इसको आप लिख सकते हैं सेंटेंस को ऐसे, in a rare phenomenon, phenomenon, in a plus में एक नाउन, इसका मतलब होता है एक ऐसी घटना में, रेयर फिनोमिनन मतलब दुर्लभ घटना में। और फिर ये पूरा सेंटेंस आप वैसा का वैसा लगा दें लास्ट वाला छोड़ के, ठीक है। According to in rare phenomenon, according to the scientist, some of these move towards the earth at a speed of 800 kilometres hour in the form of a strip और streak of light in the sky. आकाश में है तो इन द स्काई, यहाँ भी लगा देना इन द स्काई। चलिए, आ, मेरे ख्याल से सेंटेंस समझ गए होंगे आप बनाना कैसे है, और ये स्ट्रक्चर जो आपको नहीं बताई है इसको भी यूज़ करना सीखो। इन अ इवेंट, कोई भी इवेंट हो सकता है, ठीक है। अगर कोई काम पहली बार हो रहा है तो लिख देते हैं इन अ फर्स्ट। अगर कोई काम बहुत यूनिक सा हो रहा है तो in a rare phenomenon, in a rare event. ऐसे इस इन नाम के फ्रेज का इस्तेमाल करते हैं, सेंटेंस की शुरुआत में करते हैं बिल्कुल। चलिए यही रैपअप करेंगे क्लास को, ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे। होपफुली चीज़ें समझ में आई हैं, पसंद आई होगी क्लास आपको। आई है तो एक लाइक they देना, है ना, पता लग जाएगा हमें भी। और आपको दे रहे हैं दो सेंटेंसेस एज योर होमवर्क। ये पहला सेंटेंस है आपका, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, सुंदर सा साफ सुथरा सा। ठीक इसी वक्त उत्तरी गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध को बोलते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, तो ठीक इसी वक्त उत्तरी गोलार्ध में भी आसमान शानदार ऑरोरा या नॉर्दर्न लाइट से जगमग हो गया। जगमग होने के लिए वही यूज़ करना है, इल्यूमिनेट या डेजल, बताया था आपको मैंने, है ना।
जिसकी तस्वीरें और वीडियो इन सभी कंट्रीज़ के स्काई वॉचर्स ने सोशल मीडिया पे साझा किए। तो एक काम तो हुआ है आकाश के जगमग होने का, दूसरा काम हुआ है वीडियोस को शेयर करने का। दोनों कामों को आपको जोड़ करके बताना है। जिसकी तस्वीरों के लिए लिखेंगे pictures and videos of which, जिसकी तस्वीरें और वीडियो को क्या लिखेंगे, pictures and videos of which. ठीक है, चलो बना के दिखाना, कमेंट्स में डालना, मैं भी मेरा आंसर कमेंट्स में डालूंगा। और एक क्वेश्चन आपको और दे रहा हूं मैं, सोने पे सुहागा, ये ऑरोरा के बारे में बताएगा। ऑरोरा एक प्राकृतिक प्रदर्शन है जो पृथ्वी के आकाश में होता है और जो मुख्य रूप से आर्कटिक और एंटार्क्टिक के आसपास उच्च अक्षांश के क्षेत्रों में दिखाई देता है। ठीक है, प्राकृतिक प्रदर्शन को बोलते हैं नेचुरल फिनोमिनॉन। डालना कमेंट्स के अंदर, जो बच्चे राइटिंग के कोर्स में हैं या यूपीएससी के कोर्स में हैं, रात में फुल वर्जन इस वीडियो का पब्लिश होगा आपके कोर्स के अंदर ही, जहां बाकी के दोनों सेंटेंसेस भी आपको बना के दिखाए जाएंगे। मुलाकात लेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में। अंटिल then, जिन बच्चों को कोर्सेज की ज़रूरत है, एक्स्ट्रा क्लासेस की ज़रूरत है, you can take the benefits of the courses. Application को डाउनलोड करें, वाई टी ऐप को, आपको राइटिंग का, एसएससी का और बैंकिंग का, इनफैक्ट यूपीएससी का भी कोर्स मिल जाएगा। अफोर्डेबल कोर्सेज है, मेहनत करना चाहते हैं तो ऐप को डाउनलोड करें, कमेंट सेक्शन में लिंक रखा गया है, you can take the benefits. चलिए, अंटिल then signing out.